नमस्कार साथियों, आप सभी का जो हमारे YouTube platform Gyantilak IAS academy में स्वागत है। जैसा कि आज हम लोग देखेंगे कि UP re exam 2024 के बारे में कई यूट्यूब चैनल के द्वारा जो है विभिन्न प्रकार के जो है कट ऑफ जारी किए गए हैं, लेकिन आज जो है हम इसके संदर्भ में अपना कुछ व्यू प्रकट करेंगे कि देखेंगे कि इसमें जो है कितने पद हैं और इसमें कई स्टूडेंट का जो है कट ऑफ के आधार पर जो है यहाँ पर बताया जा रहा है कि कितने व्यक्ति का कितना कट ऑफ गया है। ठीक है, तो देखते हैं कि यहाँ पर सबसे पहले जो है जनरल का देखेंगे तो जो कट ऑफ जाने वाला है ये 100 से लेकर 105 तक जाने वाला है और जनरल की जो टोटल सीटें थी वो 24,102 सीटें थी। कितनी थी? 24,102 सीटें थी। लेकिन अगर मित्रों हम लोग यही सेम बात करें कि जो है ओबीसी का कितना कट ऑफ जाएगा तो ये पंचानवे से लेकर 100 तक जो है ओबीसी का कट ऑफ जाने वाला है। लेकिन अगर इनके पदों की संख्या को अगर हम लोग देख लेते हैं तो 16,264 पद जो है ओबीसी के लिए निश्चित किए गए थे। लेकिन अगर हम लोग ईडब्ल्यूएस की बात कर लेते हैं तो ईडब्ल्यूएस का जो है कट ऑफ इस समय देखेंगे तो ओबीसी से कहीं ना कहीं कम जा रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे बानवे से लेकर पंचानवे तक ओबीसी का कट ऑफ जो है जा सकता है, एक अपना व्यक्तिगत ये है। और इसमें टोटल पद देखेंगे तो 6024 जो है सीट ईडब्ल्यूएस के तहत जो है शामिल किया गया है। इसके बाद देखेंगे एससी का कट ऑफ, एससी का कट ऑफ जो है यहाँ पर पचासी से लेकर नब्बे तक जो है जा सकता है और पचासी से लेकर जो है नब्बे तक जा सकता है। और यहाँ पर अगर देखेंगे कि पोस्टों की संख्या कितनी है तो 12,650 जो है एससी के इसमें शामिल किए गए हैं पोस्ट। लेकिन अगर मित्रों हम लोग बात करते हैं कि एसटी का जो है कितना यहाँ पर कट ऑफ जा सकता है और इनकी कुल पदों की संख्या कितनी है तो देखेंगे 75 से लेकर 80 तक जो है एससी एसटी का कट ऑफ जा सकता है और इनके जो पदों की संख्या है वो 1204 है। अगर हम टोटल को इंक्लूड कर लेते हैं तो साठ हजार दो सौ चौवालीस पद जो है इसमें UP re exam 2023 में शामिल किया गया था। और अगर हम मित्रों फीमेल की बात कर लेते हैं तो फीमेल में जो है इनका जो कट ऑफ जा सकता है वो 90 से लेकर पंचानवे तक जा सकता है और इसमें 20% जो है ओनली फॉर फीमेल, मतलब केवल और केवल महिलाओं के लिए 20% जो है यहाँ पर सीटें रिजर्व कर दी गई हैं। और इसमें जो है आप लोग को जानकारी के लिए बता दें कि लगभग ढाई गुना लोगों को जो है यहाँ पर डीबी के लिए बुलाया जाएगा और इसमें देखेंगे कि डीबी होगा और ढाई गुना लोगों को बुलाया जाएगा, दौड़ होगा, फिर फाइनल आपका जो है रिजल्ट आएगा और फिर उसके बाद आपका मेडिकल होगा। और मेडिकल के बाद जो है अगर आप देखते हैं कि यहाँ पर जो है कितने किसकी हाइट होनी चाहिए, किसका कितना सीना होना चाहिए, तो उन सारे पहलुओं को हम लोग इसमें कवर करने वाले हैं। तो मित्रों आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, तो आप लोग जो है वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और जो है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसे अपडेट पाने के लिए जो है हमारे बेल आइकन को भी ऑन करें। ठीक है, तो इसमें देखेंगे ऊंचाई जो है जनरल का, ओबीसी का, एससी का, तो यहाँ पर इनका हाइट जो होना चाहिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होना चाहिए। लेकिन अगर हम लोग एसटी की बात करते हैं तो यहाँ पर इनकी हाइट जो होनी चाहिए 160 सेंटीमीटर होना चाहिए। लेकिन मित्रों अगर हम लोग बात करते हैं कि सीना कितना होना चाहिए, किसका, जनरल का, ओबीसी का और एससी का जो सीना होना चाहिए वो उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए। लेकिन अगर वो फुलाते हैं तो उसमें पाँच सेंटीमीटर उनमें वृद्धि भी होना चाहिए, ठीक है। सेम अगर ये बात करते हैं हम लोग एसटी का, तो एसटी का जो सीना होना चाहिए वो सतहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाने पर जो है उनका पाँच सेंटीमीटर जो है आना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पर यहाँ पर जो है दौड़ के संदर्भ में कि मेल का जो दौड़ है, मेल का जो दौड़ है वो चार दशमलव आठ किलोमीटर है और टाइमिंग जो दिया गया है वो पच्चीस मिनट जो है यहाँ पर दिया गया है। लेकिन अगर हम लोग फीमेल की बात कर लेते हैं तो फीमेल का जो दौड़ होगा वो दो दशमलव चार किलोमीटर है और समय जो दिया गया है यहाँ पर जो है चौदह चौदह मिनट जो है दिया गया है। अगर हम लोग ऐसी दशाओं में बात करते हैं कि साठ हजार दो सौ चौवालीस पद अगर दिया गया है और जितने फॉर्म पड़े हुए हैं अगर उसका हम लोग एक एवरेज निकालते हैं तो यहाँ पर कम से कम एक सीटों के लिए जो है छप्पन लड़कों लड़कों के द्वारा वहाँ पर कंपटीशन होगा। एक सीट के लिए छप्पन लड़के आपके जो है शामिल होंगे। तो आप लोग अनुमान लगा सकते हैं, कई लोग यूट्यूबर्स के द्वारा कट ऑफ को काफ़ी कम बताया गया, लेकिन हमारे जान पहचान में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे, क्लास में भी हम लेते हैं, तो वहाँ पे उनके द्वारा जो बताया गया तो कम से कम जो है 110 तो प्लस जो है लगभग अधिकांश लोगों का देखने को मिला। लेकिन औसत अगर निकाला जाएगा तो वो 100 से 105 के आसपास ही जो है यहाँ पर आप लोग का आ सकता है, ठीक है। तो मित्रों आप लोग जो है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और ऐसे वीडियो और आप लोग को जानकारी के लिए बता दें कि हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जो है अब पॉलिटी हो गया, जियोग्राफी हो गया, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स जैसे सब्जेक्ट जो है यहाँ पर अपलोड किए जाएंगे, ठीक है। धन्यवाद।